दोस्तों amazfit की तरफ से एक नई Smartwatch india में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है। अभी आपको पता है कि रिसेंटली उन्होंने amazfit gtr 2 और amazfit gts 2 को लॉन्च किया है और अब amazfit GTS 2 mini india में लॉन्च होने वाली है। इसकी Launch date बाहर आ चुकी है, इसकी प्राइस भी पता चल गई है। इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं amazfit GTS 2 mini के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इसकी प्राइस के बारे में, इसकी Launch date के बारे में। और ये one of the best smartwatch है, खास करके जिस प्राइस में यार ये बहुत सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं। शायद ही कोई दूसरा ब्रांड हो जो इस प्राइस में आपको इस तरह के फीचर्स दे दे। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ पता चलेगा amazfit GTS 2 mini के बारे में। तो शुरुआत करेंगे amazfit GTS 2 mini की डिस्प्ले को लेके। तो इस Smartwatch में 1.55 इंच की आपको एमुलेट डिस्प्ले मिलेगी। यह रेक्टेंगुलर शेप की इसकी डिस्प्ले होने वाली है। अगर बात करें रेजोल्यूशन की तो 354 इंटू 354 पिक्सल्स के आपको रेजोल्यूशन देखने को मिलेंगे और 450 निट्स की यहाँ पर ब्राइटनेस मिलती है। अगर बात करें पिक्सल डेंसिटी की तो 301 ppi आपको पिक्सल डेंसिटी मिलती है और 2.5D curve glass का यहाँ पर यूज़ किया गया है इसके डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले इसकी बहुत ही अच्छी होने वाली है और जो कलर्स हैं वो भी बहुत ही क्लियर दिखने वाले हैं। अगर आप आउटडोर भी इस Smartwatch को यूज़ करोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि इसमें ब्राइटनेस बहुत ही ज़्यादा होने वाली है। वैसे एक अच्छी बात है amazfit GTS 2 mini की कि इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिलता है। तो ध्यान रखिए इसमें एमोलेड डिस्प्ले और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ये दो कहीं ना कहीं इसको बहुत खास बना देते हैं, खास करके जिस प्राइस में india में लॉन्च होने वाली है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें बहुत सारे फेस वॉचेस देखने को मिलने वाले हैं जो आप ऐप के थ्रू कंट्रोल कर पाओगे, लेकिन लगभग से 50 फेस वॉचेस इसमें आपको ऑनबोर्ड इसके स्टोरेज में देखने को मिलेंगे जो हमेशा आप अपने Smartwatch से ही चेंज कर पाओगे। अगर आपको उसके अलावा चाहिए तो आपको इनका ऐप यूज़ करना होगा, वहां से आप बहुत सारे फेस वॉचेस को यूज़ कर सकते हो इस Smartwatch में। इसके साथ ही साथ amazfit GTS 2 mini में आपको राइट हैंड साइड में एक फंक्शन बटन मिलती है जिसकी मदद से आप मेनू वगैरह ओपन कर सकते हो या फिर अगर आपने कुछ शॉर्टकट वगैरह सिलेक्ट किया है तो शायद से आप उसको भी ओपन कर पाओगे। इसके बाद अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो भाई यहाँ पर स्क्वायर में आपको फ्रेम मिल रहा है जो एल्युमिनियम का बना हुआ है और प्लास्टिक की यहाँ पर आपको कुछ बॉडी वगैरह मिलेगी। तो ओवरऑल यहाँ पर एल्युमिनियम और प्लास्टिक का यूज़ किया गया है जो इसको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ ही साथ अगर वेट की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको 20 ग्राम की ये Smartwatch होने वाली है विदाउट स्ट्रैप, लेकिन अगर आप स्ट्रैप के साथ कैलकुलेशन करोगे तो अराउंड 30 ग्राम के आसपास इसका वेट है। तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेटेड ये Smartwatch होने वाली है। और जो इसका स्ट्रैप है वो सिलिकॉन का है और इजी टू चेंज है, मतलब बहुत आसानी से आप इसको चेंज कर सकते हो। इसके स्ट्रैप को आप बहुत सारे कलर में इसके स्ट्रैप अवेलेबल होंगे, आप उनको भी यूज़ कर सकते हो। तो ओवरऑल जो डिस्प्ले मिलती है amazfit GTS 2 mini की वो बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है। इसके बाद बात करते हैं अब बैटरी के बारे में। तो amazfit GTS 2 mini में आपको 220 एम एच की बैटरी मिलती है जो लगभग से दोस्तों सिंगल चार्ज पे आपको 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर आप उसको हैवी यूज कर रहे हो तो 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा।
वहीं पर अगर आप इसको टिपिकल यूज पे कर रहे हो तो लगभग से 14 डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा। मतलब कि अगर आप बहुत सारे फंक्शन को यूज नहीं कर रहे हो तो लगभग से आपको दो वीक का बैटरी बैकअप इसमें देखने को मिलेगा। और वहीं पर अगर आप इसको स्टैंड बाई मोड या फिर पावर सेव मोड पर यूज कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आपको 21 डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा है, एक Smartwatch है ये। तो 21 डेज का बैटरी बैकअप अगर आपको मिल रहा है स्टैंड बाई मोड पे तो वो बहुत ही ज़्यादा होने वाला है। इसके साथ ही साथ आपको मैग्नेटिक चार्जिंग स्टैंड मिलेगा बेसिकली, जिसकी मदद से आप Amazfit GTS 2 mini को चार्ज कर सकते हो। लगभग से ये ढाई घंटे के आसपास फुल्ली चार्ज हो जाती है, तो बहुत ही आपको बढ़िया बैटरी बैकअप मिलेगा Amazfit GTS 2 mini में। इसके बाद बात करें अगर यहाँ पर कुछ फिटनेस से रिलेटेड फीचर्स की, तो इसमें आपको स्लीप मॉनिटरिंग मिल जाती है, जो आपका स्लीप डेटा है बहुत ही एक्यूरेसी के साथ में दिखाने वाला है। इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन की, ब्लड ऑक्सीजन सेचुरेशन है जिसको Spo2 भी बोलते हैं, वो भी इसमें मिल जाता है। इसमें आपको PPG ऑप्टिकल सेंसर मिलता है और इसमें आपको स्ट्रेस लेवल भी है आपका बताने वाला है, आपके स्ट्रेस लेवल को भी ये शो करेगा इसकी ऐप के थ्रू। तो बहुत सारी चीजें आपको फिटनेस से रिलेटेड इसमें देखने को मिलती हैं। अगर बात करें स्पोर्ट्स मोड की, तो Amazfit GTS 2 mini में आपको 70 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। 70 से भी ज़्यादा यहाँ पर स्पोर्ट्स मोड आपको देखने को मिलेंगे, तो आप समझ ही सकते हो ऑलमोस्ट सारे स्पोर्ट्स मोड आपको मिल रहे हैं Amazfit GTS 2 में। जैसे वॉकिंग हो गया, स्विमिंग हो गया, indoor running, outdoor running, yoga, इस तरह के आपको 70 से भी ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड इसमें देखने को मिलने वाले हैं, जो इस Smartwatch को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खास बना देता है। अगर बात करें नोटिफिकेशन अलर्ट्स की, तो इसमें आपको बहुत तरह के नोटिफिकेशन अलर्ट्स मिलने वाले हैं। जैसे कॉल का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, बेसिकली आप बात तो नहीं कर पाओगे पर आप रिजेक्ट वगैरह कर सकते हो। इसमें मैसेज का नोटिफिकेशन है, आपके खुद की कुछ कस्टमाइज ऐप का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, वेदर अपडेट है, ऑन बोर्ड आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपके फोन के साथ में Smartwatch कनेक्ट है तो आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, आप अपने कैमरा को ओपन करके फोटो वगैरह कैप्चर कर सकते हो। तो इस तरह के बहुत सारे फीचर्स इसके नोटिफिकेशन पैनल में आपको देखने को मिलेगा, जो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है किसी भी Smartwatch के लिए। और अगर सेंसर्स की बात करें तो Amazfit GTS 2 mini में आपको एक्सेलेरोमीटर का सेंसर मिलता है, जायरोस्कोप है, बायोलॉजिकल है, जियोमैग्नेटिक है और एम्बिएंट लाइट सेंसर जैसे आपको इस Smartwatch में देखने को मिलते हैं। तो सेंसर भी इसमें बहुत ही ज़्यादा है, जो बहुत ही काम के सेंसर इसमें देखने को मिलते हैं। कनेक्टिविटी की अगर बात करें दोस्तों, इसमें ब्लूटूथ 5.0 मिलता है, जिसकी मदद से आप एंड्रॉइड या फिर iOS phone के साथ में बेसिकली कनेक्ट कर सकते हो। उनका जिप ऐप है उसके थ्रू, तो सारा डेटा आपको अपने स्मार्टफोन में दिखने लगेगा। इसमें बिल्ट इन GPS है, ये बहुत ही खास है क्योंकि इस प्राइस में बहुत से Smartwatch हैं जो आपको बिल्ट इन GPS नहीं देती हैं, लेकिन Amazfit GTS 2 mini में आपको बिल्ट इन GPS भी देखने को मिलता है। ये smart watch 5 ATM water resistant है, तो अगर आप इसको पानी में लेके चले जाते हो या पानी में ये Smartwatch गिर जाती है तो खराब होने वाली नहीं है। इसके साथ ही साथ इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन भी मिलता है, फिलहाल दोस्तों जब ये smartwatch चाइना में लॉन्च हुई थी तो इसमें शाओ एआई था, जैसे अभी आपको पता है इंडिया में गूगल असिस्टेंट है या फिर अलेक्सा है, वैसे चाइना में शाओ एआई है। अब ये नहीं पता कि इंडिया में जब ये smartwatch आएगी तो इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन होगा कि नहीं, अगर होगा भी तो उसमें कौन से ऐसे असिस्टेंट होने वाला है इसके बारे में अभी ज़्यादा क्लियरिटी नहीं है। लेकिन अगर माइक्रोफोन होता है तो हो सकता है कि इसमें आपको किसी असिस्टेंट का भी सपोर्ट मिल जाए, इसके बारे में अभी ज़्यादा अपडेट नहीं है। तो दोस्तों फिलहाल यही सारे फीचर्स हैं Amazfit GTS 2 mini के। और अगर बात करें इस smartwatch के प्राइस और लॉन्च के बारे में तो ये smartwatch दोस्तों 26 दिसंबर से प्री बुकिंग पर जा रही है amazfit की ऑफिशियल वेबसाइट पर। और अमेजॉन पे प्राइस की बात करें तो भाई सिक्स ट्रिपल नाइन, सात हज़ार रुपये में ये smartwatch इंडिया में लॉन्च हो रही है। खास करके सात हज़ार में अगर आप देखोगे इतने सारे फीचर्स आपको किसी भी smartwatch में देखने को नहीं मिलेंगे। इसमें ऑलमोस्ट वो सारे फीचर्स हैं जो इंडिया में अभी नौ दस हज़ार की smartwatch मिल रही है, उनमें जो फीचर्स है उससे कहीं ना कहीं थोड़े से ज़्यादा फीचर्स आपको amazfit GTS 2 mini में देखने को मिल जाते हैं। वैसे दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपका पाँच छः हज़ार रुपये का बजट है तो आप डेफिनेटली amazfit GTS 2 mini की तरफ जा सकते हैं। बहुत ही अच्छी ये smartwatch होने वाली है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि अब आपको पता चल गया होगा amazfit GTS 2 mini के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इसकी प्राइस के बारे में, इसकी Launch date के बारे में, सब कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक करिए, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।